तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक और नए वीडियो के साथ। आज आपके सामने है 2023 की New jawa 42 2.1 का बिल्कुल नया cosmic caron colour. Total चार कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है, all star black, Orion red और वाइट। दोस्तों अगर आप भी 2023 में jawa 42 2.1 लेने वाले हो या लेने की प्लानिंग कर रहे हो तो इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ इस बाइक में आपको क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं, Mileage कितना देती है, Top Speed कितने तक जाती है और इसकी प्राइस कितनी है। And very special thanks to Sinha auto sales and services, zero mile Bairiya road Muzaffarpur, जिन्होंने ये वीडियो बनाने का मौका दिया। अगर आप लोग Muzaffarpur से हो या आसपास के किसी भी सिटी से हो तो इस Showroom में आप विजिट कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके की से। तो यहाँ पे आप इसका की का सेटअप देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको मिल जाता है। इस पर आपको जावा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। तो अब मैं इसे लगा देता हूँ और चलते हैं दोस्तों इसके फ्रंट की ओर। तो यहाँ से आप पूरा फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हो। राउंड शेप के आपको हेलोजन हेडलाइट आपको मिल जाते हैं लो बीम और हाई बीम के साथ, जिसकी नाइट की विजिबिलिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। एक छोटा सा यहाँ पे आप पायलट लैंप भी देख सकते हो और आगे साइड में यहाँ पे आपको जावा की ब्रांडिंग मिल जाती है। और दोस्तों लाइट के चारों ओर आपको मेट ब्लैक फिनिश मिल जाता है, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बना रहा है। बल्ब के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं राउंड शेप के, जिसकी रोशनी को यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। ये आपको नॉन फ्लेक्सिबल दिया गया, सामने से यहाँ पे आप नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो। फुल मेटल बॉडी का आपको फ्रंट वाला मडगार्ड मिल जाता है, जिसके मजबूती के लिए यहाँ पे आपको एक राउंड शेप के रड भी प्रोवाइड कराए हैं। और अगर इसके फ्रंट वाले टायर साइज की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो नब्बे नब्बे अठारह का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। काफ़ी खूबसूरत अठारह इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। और सेफ्टी में यहाँ पे आपको 280 एम एम डायमीटर के आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती है। Dual Channel ABS के साथ ये बाइक आती है दोस्तों। और यहाँ पे आप देख सकते हो बाइबड़ी का यहाँ पे आपको कैलिपर मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग देता है। और इसके फ्रंट में यहाँ पे आपको टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक फॉक टाइप के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं ब्लैक कलर के। राइट साइड की ओर चले तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा राइट साइड का प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको मिल जाता है। एक सौ बहत्तर के जी की कर्व वेट मिल जाती है। व्हील बेस आपको तेरह सौ उनहत्तर एम एम का मिलता है। सेडल हाइट सात सौ पैंसठ एम एम की मिल जाती है। बाकी दोस्तों अगर इसके फ्यूल टैंक की ओर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो जावा की आपको बैजिंग मिल जाती है लोगों के साथ में। और दोनों साइड में आपको ब्लैक कलर का तीन तीन लाइनिंग देखने को मिल जाता है। फुल मेटल बॉडी आपको मिल जाती है, चौदह लीटर का आपको कैपेसिटी मिल जाता है। और ऊपर साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो कार्बन फाइबर के आपको स्टिकर वर्क मिल जाते हैं, जिस पे आपको यहाँ पे 42 लिखा मिल जाता है। और साइड में यहाँ पे आपको क्लासिक लेजेंड्स की स्टिकर वर्क मिल जाती है।
कैप के ऊपर देख सकते हो जावा मोटरसाइकिल्स आपको लिखा मिल जाता है। क्रोम के फिनिश के साथ काफ़ी शानदार यहाँ पे आपको इसका फ्यूल टैंक कैप देखने को मिल जाता है दोस्तों। और इस बाइक में आपको काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के स्विचेस देखने को मिल जाते हैं। आगे साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो पासिंग की आपको स्विच मिल जाती है, अपर डिपर की स्विच देख सकते हो, टर्न इंडिकेटर और हॉर्न की स्विच यहाँ पे आपको मिल जाती है। कुछ इस तरह के आपको वारेंट साइड व्यू मिरर मिल जाते हैं राउंड शेप के मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ। कुछ इस तरह के यहाँ पे आपको हैंडल बार मिल जाते हैं जिसके सेंटर में यहाँ पे आप देख सकते हो जावा की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। रेड कलर का इंजन किल स्विच देख सकते हो, नीचे में आपको कंसोल को सेट रीसेट करने का स्विच मिल जाता है। सेल्फ स्टार्ट की स्विच देख सकते हो। और अगर इसके कंसोल की बात करें तो आपको राउंड शेप के सेमी डिजिटल टाइप के आपको मीटर कंसोल मिल जाते हैं व्हाइट कलर के लाइट के साथ। और जैसा कि अभी साइड स्टैंड लगा हुआ है तो यहाँ पे आप देख सकते हो साइड स्टैंड ऑन लिखा मिल जाता है। वार्निंग लाइट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको एबीएस की वार्निंग लाइट मिल जाती है, गियर न्यूट्रल की warning light, main headlight, turn indicator, low fuel की आपको वार्निंग लाइट मिल जाती है, चेक इंजन की लाइट देख सकते हो। और एनालॉग में यहाँ पे आपको फ्यूल गज देखने को मिल जाता है, स्पीडोमीटर आप देख सकते हो। और दोस्तों इसके साथ साथ यहाँ पे आपको ओडोमीटर मिल जाता है, ट्रिप ए ट्रिप बी आपको देखने को मिल जाती है, बैटरी सिग्नल इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाती है, कूलेंट टेम्परेचर सिग्नल आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों अब मैं इसके साइड स्टैंड को हटा के इसके इंजन और इसके एग्जॉस्ट के नोट को आपको चेकआउट करा देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के नोट को सुन सकते हो। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही मैं इसके साइड स्टैंड को यहाँ से लगाता हूँ तो इसकी इंजन खुद कट ऑफ हो जाती है। अगर ये बाइक न्यूट्रल में भी रहती है फिर भी इसकी इंजन कट ऑफ हो जाएगी। यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो। रेयर वाला भी मड गार्ड आपको फुल मेटल बॉडी का मिल जाता है, इस पर भी आपको थोड़ा सा ग्राफिक का वर्क देखने को मिल जाता है। काफ़ी शानदार और यूनिक डिजाइन के आपको एलईडी के टेल लाइट मिल जाते हैं, बल्ब का यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाता है जो कि नॉन फ्लेक्सिबल दिया गया है। नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो जिसके ऊपर आपको छोटा सा आपको लाइट मिल जाता है। राउंड शेप के आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाते हैं। सीट के पीछे भी यहाँ पे आप देख सकते हो जावा की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। सिंगल सीट के साथ ये बाइक आती है। कुशन आपको मीडियम सॉफ्ट मिल जाता है, सात सौ पैंसठ एम एम की आपको हाइट मिल जाती है, जिससे कि आसानी से इस बाइक को लो हाइट वाले लोग भी चला सके। बीच में आप स्ट्रिप एक देख सकते हो और दोनों ओर आपको यहाँ पे ग्रैब हैंडल मिल जाता है पिलियन को पकड़ने के लिए। इंजन की ओर चले तो जैसा कि इसमें आपको लिक्विड कूल्ड इंजन दिया गया तो यहाँ पे आप इसका रेडिएटर देख सकते हो। दोनों ओर कंपनी ने रिफ्लेक्टर प्रोवाइड करा है। मेटल का आपको इंजन कॉल मिल जाता है इंजन को धूल मिट्टी ये सबसे बचाने के लिए। कैटलिटिक कन्वर्टर आप देख सकते हो जिसके ऊपर आपको एक ब्लैक कलर का गार्ड भी मिल जाता है।
सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है और इसके इंजन पे आपको ओरिजिनल जावा 1929 की आपको बैजिंग मिल जाती है। इंजन पे आप जावा की ब्रांडिंग देख सकते हो। सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। राइडर का adjustable footrest, side stand cut off जैसे आपको फीचर्स मिल जाते हैं। एक सौ पैंसठ एम एम की आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। इंजन और पावर की बात करें तो दो सौ तिरानवे सीसी का single cylinder liquid cool four stroke B S six fuel injection D O S C engine मिलता है। ये इंजन सत्ताईस दशमलव तीन तीन का पावर जनरेट करती है और सत्ताईस दशमलव जीरो दो एन एम का टॉर्क जनरेट करती है। Mileage आपको आसानी से 25 से 30 के एम पी एल की ये बाइक निकाल करके दे देती है। साइड बॉडी पैनल पे यहाँ पे आप देख सकते हो क्लासिक लेजेंड्स 42 की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। लॉकर यहाँ पे आप देख सकते हो पिलियन का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है और इसके एग्जॉस्ट के ऊपर आपको मेट ब्लैक कलर फिनिश देखने को मिल जाती है। और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको gas canister twin shock hydraulic adjustable type के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं, जैसे कि आप अपने वेट और डिमांड के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। फाइबर बॉडी का आपको चैन सेट की कवरिंग देखने को मिल जाती है और इसके साथ साथ इसके रेयर में आपको 120 80 17 का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। काफ़ी शानदार 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। और इसके रेयर में भी यहाँ पे आपको 240 एम एम डायमीटर का आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है। बाइबड़ी की यहाँ पे आपको कैलिपर देखने को मिल जाती है, Dual Channel ABS के साथ ये बाइक आती है। और यहाँ पे आप इसका रेयर ब्रेक वाइल देख सकते हो, जैसा कि इस बाइक में आपको ट्विन एग्जॉस्ट मिल जाता है। तो इस साइड से भी आप एग्जॉस्ट देख सकते हो, पिलियन का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। साइड बॉडी पैनल पे इस साइड से भी आपको क्लासिक लेजेंड्स 42 की स्टिकर वर्क मिल जाती है, लॉकर देख सकते हो। राइडर का adjustable footrest, brake pad, engine पे आपको जावा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और ऊपर साइड में यहाँ भी आपको जावा की ब्रांडिंग मिल जाती है। इस साइड से भी इसके रेडिएटर पे आपको रिफ्लेक्टर दिया गया है। की पॉइंट इसके साइड में आपको देखने को मिल जाता है और इसके साथ साथ अंदर साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो हैंडल को लॉक अनलॉक करने के लिए की पॉइंट आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों फाइनली बात करते हैं इसके प्राइसिंग की। तो जो 2023 में जो अभी इसकी एक Showroom कीमत निकल के आ रही वो है एक लाख अंठानवे हज़ार एक सौ बयालीस रुपीज़। दोस्तों अगर आप लोग Muzaffarpur से हो या आसपास के किसी भी सिटी से और जावा के किसी बाइक का टेस्ट ड्राइव लेना चाहते हो तो आप विजिट कर सकते हो Sinha auto sales and services private limited, Indian oil petrol pump के समीप Zero Mile Bairiya Road Muzaffarpur स्थित Showroom में। इस Showroom की सारी जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा। दोस्तों अगर आप भी अपने सिटी की On Road price जानना चाहते हो तो आप मुझे अपने सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और gtt technology channel को Subscribe जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।